नमस्कार मित्रों, मैं हूँ डॉक्टर hariniwas और चैनल है sanskrit sahitya evam sanskriti। महर्षि वात्स्यायन के कामसूत्र की चर्चा चल रही है और हम जो एक पूरा अधिकरण है, पाँचवें अधिकरण पे पहुँचे हैं और इसका नाम है पारदारिक नामक पंचम अधिकरणम। दूसरों की स्त्री के साथ संबंध को लेकर के इस पूरे अधिकरण की रचना हुई है, जिसमें अनेक अध्याय आपको मिलेंगे। आप कहेंगे कि महर्षि वात्स्यायन को ऐसा नहीं करना चाहिए। देखिए, कामसूत्र है, आँख बंद कर लेने से कोई सच्चाई जो है ना, वो खत्म नहीं हो जाती है। आप अगर रात भर जागते रहें तो दिन नहीं हो जाएगा और दिन भर सोते रहें तो दिन का रात्रि नहीं हो सकता है। वैसे तो तुलसीदास जी ने अपनी रामायण में लिखा, लक्ष्मण परशुराम जी से कहते हैं, मूंदहु आँख कतहु कछु नहीं। अरे अपनी आँखें बंद कर लो, कहीं कुछ नहीं है। लेकिन जीवन ऐसे नहीं चला करता है। तो यहाँ पारदारिक नाम का पूरा अधिकरण प्रस्तुत किया गया है। चलिए देखते हैं, अधिक विस्तार से इसका वर्णन नहीं करूँगा, लेकिन संक्षेप में इसको जानते हैं। सामान्यतः एक कहावत है कि पुत्र अपना और पति या पत्नी दूसरे की अच्छी लगती है, संतान अपनी प्रिय लगती है और पति या पत्नी दूसरे का जो होता है उसके गुण हमें दिखाई देते हैं। वो देखो, उसका शारीरिक सौष्ठव भी दिखाई देगा, उसके गुण भी दिखाई देंगे। अब चाहे ये पुरुष की बात हो चाहे स्त्री की बात हो, दोनों के लिए ही ये नियम लागू पड़ता है। दस तो कामस्य स्थानानि, काम के जो दस स्थान हैं उसकी वजह से बनता है कि कुछ ऐसा हो जाए। चक्षु प्रीति मनः संगः संकल्पोत्पत्तिर्निद्रा छेदस्तनुता विषयोभ्यो व्यावृत्ति लज्जा प्रणाशः उन्मादो मूर्छा मरणमिति तेषां लिंगानि। भाई कभी किसी से आँखें मिली, किसी को देखा और मन में एकदम से भाव जागृत हो गया कि बस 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 ये है, इससे तो बिना मिले काम नहीं चल सकता है। अब अगर आपके मन में एक बार भी ये विचार आ गया है तो बार बार वो विचार आएँगे, इससे चित्त की आसक्ति होगी। चित्त की आसक्ति होगी यानी उठते बैठते उसको याद करने लग जाएँगे, आपकी बातों में बार बार वो व्यक्ति आने लग जाएगा। आप पति से बात कर रहे हैं तो भी उसका नाम आ जाएगा, पत्नी से बात कर रहे हैं तो भी उसका नाम आ जाएगा।
फिर उसको प्राप्ति करने का संकल्प उठता है। देखिए पूरी प्रक्रिया कैसे चलती है। बिल्कुल महर्षि वात्स्यायन जो कहते हैं ना, वो कितना सटीक वर्णन करते हैं। ये कभी एक साथ भी हो सकता है, तड़ और फड़ भी हो सकता है, और इसमें एक लंबा समय भी लग सकता है। प्राप्ति का संकल्प मन में उत्पन्न होता है और फिर तो तरह तरह के विचार करने लग जाते हैं, कैसे मिलें, कहाँ मिलें, क्या बहाना करें, तो इस चक्कर में नींद उड़ जाती है। अगर आप समय पे खाएँगे नहीं, समय पे सोएँगे नहीं तो दुर्बल हो जाएँगे, ये भी एक इसका लक्षण है। और फिर ना तो काम में मन लगता है और ना काम में मन लगता है, दोनों ही तरीके से व्यक्ति बेकार हो जाता है। फिर कई बार तो व्यक्ति निर्लज्ज हो जाता है कि अब जब नहीं रहा जा रहा तो या तो कह दो या सामने से जाके सामने वाले से कह दो कि तू ना मिली तो मैं जोगी बन जाऊँगा, सारी उमरिया का रोगी बन जाऊँगा, कुछ भी जो ठीक लगे। उन्माद, इसके बाद की स्थिति, ये जो दस स्थितियाँ हैं उनमें इसके बाद उन्माद होता है कि व्यक्ति कह देता है, सामने वाले ने स्वीकार कर लिया तो, तो सारी बात ठीक हो गई, लेकिन नहीं स्वीकार किया तो फिर पागल की तरह उसके पीछे पड़ेगा, तरह तरह के प्रयत्न करेगा। सफलता मिल गई तो सफलता मिल गई, नहीं सफलता मिली तो फिर मूर्छा आना और मृत्यु। यानी काम की पराकाष्ठा या तो काम की प्राप्ति में है या फिर मृत्यु में है। अगर भैया इतना तीव्र आवेग है तब तो आपको इस प्रेम में आगे बढ़ना चाहिए। महर्षि वात्स्यायन क्या कहते हैं कि अगर आपको लगता है कि उससे नहीं मिले तो मृत्यु निश्चित है, तो भैया फिर मिल लेना चाहिए। यदा तु स्थानांतरम कामम प्रतिपद्यमानम पश्येत आत्म शरीरोपघात। जब आपके काम की अवस्था इस प्रकार की हो जाए कि अगर ये मुझे नहीं मिली तो इसके बिना तो मैं मर जाऊँगा, आप कहेंगे ये तो खाली बातें होती हैं, ऐसा थोड़ी हुआ करता है। नहीं, वास्तविकता तो यही है। अगर आप किसी के प्रति अत्यधिक आसक्त हो गए हो ना और उसकी प्राप्ति ना हो तो अन्य किसी की प्राप्ति से फिर मन नहीं भरा करता है। फिर तो उसके चक्कर में या तो मर जाऊँ या मार डालूं, इस प्रकार की स्थिति आती है। तो यहाँ आचार्य वात्स्यायन कहते हैं कि ऐसे स्थिति में आत्म शरीर उपघात त्राणार्थम, अपने शरीर यानी अपने प्राणों की रक्षा के लिए आप इस प्रकार के संबंध बना सकते हैं।
अब आप कहेंगे कि अधिकांशता तो ऐसा नहीं होता है। अधिकांशता तो यही होता है कि आँख मिली, उनने कहा कि ठीक है, आज का दिन आपके साथ से, और दोनों मान गए, काम हो गया, और हो गया तो ठीक है। आप कहेंगे इतना भी सरल तो नहीं होता है जैसे आप बात कर रहे हैं। नहीं, कहीं कहीं इतना ही सरल होता है। आगे चर्चा आएगी, इस प्रकार की स्त्रियों की भी चर्चा आएगी, इस प्रकार के पुरुषों की भी चर्चा आएगी, जिनसे आप कभी ना मिले हो, पहली बार मिले, आँख से आँख मिले और पता चला कि ठीक है, सब कुछ ठीक है, सब कुछ ठीक है, ऐसी स्थिति हो। और कहीं ऐसी भी स्थिति होती है कि सारी ज़िंदगी आप उसके पीछे पड़े रहें और एक बार ऐसा अवसर ना मिले। सबसे पहली बात यह चल रही है कि अगर आपको अन्य पारदारिक का अर्थ सिर्फ़ आप स्त्री से नहीं लेंगे, पुरुष के साथ भी लेंगे। यानी स्त्री किसी पर पुरुष से संबंध बनाती है या पुरुष किसी पर स्त्री से संबंध बनाता है, तो आचार्य वात्स्यायन सबसे पहले ये कहते हैं कि आपको इस चीज का विचार कर लेना चाहिए कि अगर आप उसके बिना नहीं ही रह सकते हैं तो ही इस प्रकार के संबंध में आगे जाइए, अन्यथा आपको इस प्रकार के संबंध में नहीं पड़ना चाहिए। और जब आप इस प्रकार के संबंध में आगे बढ़ रहे हैं, तेसु साध्यत्वम अनत्ययम गम्यत्वम आयतिम वृत्तिम, इन सभी चीजों की परीक्षा अच्छी तरीके से कर लीजिए। आप अच्छी तरीके से जान लीजिए कि आप जिसके प्रेम में पड़ गए हैं आप उसको प्राप्त कर पाएँगे सही, वो आपकी रेंज में है या आपका टावर ही वहाँ तक नहीं पहुँच रहा है, आप कुछ कर ही नहीं सकते हैं, ऐसी स्थिति में तो नहीं है। नहीं तो ऐसे के प्रेम में पड़ के भाई उसका विचार ही मत कीजिए। जो दस अवस्थाएँ हैं, पहली अवस्था से ही पीछे हट जाइए, किसी अन्य के साथ अपने मन को जोड़िए। तो सबसे पहले उसकी प्राप्ति संभव है असंभव है, इसकी परीक्षा कर लीजिए। कहीं उसकी प्राप्ति के चक्कर में अपने प्राण संकट में तो नहीं पड़ जाएँगे, इस पे भी विचार कर लीजिएगा। वो गम्य है अगम्य है। भाई कई बार ऐसा होता है कि कुछ स्त्रियों के साथ संबंध बनाएँ तो इसमें कोई हानि नहीं होती है, लेकिन कोई स्त्री अगर ऐसी है जो आपके लिए अगम्य है, शास्त्रों में इस प्रकार के संबंधों के बारे में कहा गया है कि कुछ इस प्रकार के संबंध होते हैं जो कभी भी आपको स्थापित नहीं करने चाहिए। वो चाहे जितना सुंदर हो या चाहे जितनी सुंदर हो व्यक्ति, उसके प्रति मन अगर आकर्षित हो रहा है तो भी आप अपने मन को रोकिए, क्योंकि धार्मिक रूप से जो आपके शास्त्रों ने कहा है अगर वो अगम्य है तो फिर आप उसके बारे में विचार ना करें, ये बहुत जरूरी है।
और सबसे बड़ी बात यह है कि अगर आपका संबंध बन भी गया तो उसके बाद उससे आपको लाभ क्या होगा, यह तो विचार करनी है। आपको याद हो तो प्रारंभ में, कामसूत्र के प्रारंभ में जब स्त्री पुरुष का विवेचन आया था, तब इस प्रकार की चर्चा हुई थी कि किन किन स्थितियों में आप इस प्रकार की स्त्रियों से संबंध बना सकते हैं। वहाँ पे पारदारिक चर्चा हुई थी। लेकिन यहाँ जो बात चल रही है, वो अपने कार्यों की सिद्धि के लिए आप करें, अपने अन्य प्रकार की सिद्धि के लिए आप करें, वो एक बात है। लेकिन जो आपकी कामाशक्ति है, उसके लिए भी इस प्रकार के संबंध बन जाया करते हैं। और अगर वो बनते हैं तो किन किन चीज़ों का विचार करना है, इसको यहाँ पे कहा है। व्यभिचाराद आकृतिर लक्षण योना इंगिताकाराभ्यामेव प्रवृत्ति बोधव्या योषिता इति वात्स्यायन। अब आचार्य वात्स्यायन कहते हैं कि अगर आपको इस प्रकार के संबंध में आगे बढ़ना ही है, क्योंकि नहीं रहा जाता है, तो भाई इस प्रकार के स्त्री पुरुष जो हुआ करते हैं ना, उनके चारित्र से, उनके व्यवहार से, उनकी कुछ भाव भंगिमाओं से इन चीज़ों का पता चल जाता है। बाकी सामान्य रूप से किसी के चेहरे पे नहीं लिखा होता है कि ये व्यक्ति कैसी है। कभी कभी आप इन चीज़ों का अनुमान उसके व्यवहार वगैरह से लगा सकते हैं। बाकी चेहरा तो सभी लोग एकदम अपना धोके आईने के सामने खड़े होकर के साफ़ करके रखते हैं कि मेरे जैसा ईमानदार, ब्रह्मचारी, पतिव्रता दूसरा इस संसार में कोई नहीं है। जब भी चर्चाएँ होंगी तब लोगों के बीच में ऐसे लोग बड़ी बड़ी डींगे मारते हैं, ऐसे लोग बड़ी बड़ी बातें करते हैं। तो गौणिका पुत्र इस संदर्भ में कहते हैं, यम कंचित उज्ज्वलम पुरुषम दृष्ट्वा स्त्री कामयते तथा पुरुषो भी योषितम। भाई ये व्यक्ति मात्र का स्वभाव है। किसी श्रेष्ठ सौंदर्यवती स्त्री को अगर पुरुष देखता है, मैं जरा उल्टा बोल रहा हूँ, गौणिका पुत्र ने तो कहा है किंचित उज्ज्वलम पुरुषम दृष्ट्वा स्त्री कामयते, कि किसी श्रेष्ठ पुरुष को देख करके स्त्री अवश्य ही उसकी कामना करती है। और इसी प्रकार से पुरुष भी किसी स्त्री को देख करके उसकी कामना करता है। अब देखिए, ये एक ऐसी जनरल बात गौणिका पुत्र कहते हैं, क्योंकि वो इसी चैप्टर के आधिकारिक आचार्य हैं।
जिस पे हर व्यक्ति सम्मत नहीं होगा। यह बात इस प्रकार की है कि आपको भी सुन के पहली बार ऐसा लगेगा, ऐसा थोड़े होता है। बहुत सारी स्त्रियाँ भी इस बात के लिए कहेंगे, नहीं, ऐसा कभी नहीं होता ये तो फालतू की बात करते हैं। जाने दीजिए, जीवन के चालीस वर्ष जाने दीजिए। अभी तो प्रारंभिक प्रेम जब होता है ना, इस एज में तो यही लगता है कि एक बार जिसके साथ बंध गए सारी ज़िंदगी, जैसे राम ने सीता के साथ गुजारी, या तो तुम्हारे साथ रहेंगे, नहीं तो तुम्हारे बिना नहीं रहेंगे, इस संसार में नहीं रहेंगे, ऐसा लगता है। लेकिन जैसे जैसे उम्र जाएगी, इस चीज़ का एहसास होगा कि गौणिका पुत्र ने जो कहा है, वो उतना ही सत्य है कि हर स्त्री, अब हर का अर्थ बिल्कुल हर हर ना ले लें, हर का मतलब जहाँ पे परसेंटेज साठ से ऊपर चला जाए ना, तो फिर प्राधान्य ने व्यपदेशा भवंती, ये व्याकरण का भी नियम है और ये सभी जगह का नियम है। यानी अधिकांशतः स्त्रियों की ये स्थिति होती है कि वो अगर किसी श्रेष्ठ पुरुष को देखती हैं जो जो उसकी कामना है। देखिए, स्त्रियों की अपनी अपनी इच्छाएँ होती हैं, किसी को धन की लालसा होती है, किसी को उत्तम शारीरिक सौष्ठव की तन की लालसा होती है, किसी को विद्वत्ता की कामना होती है, किसी को सुंदर गुणों की कामना होती है। कोई पुरुष में रफ एंड टफनेस ढूंढता है तो किसी को पुरुष की कोमलता अच्छी लगती है, किसी को उसके स्वभाव की विशेषताएँ प्रभावित करती हैं। तो गौणिका पुत्र ये कहते हैं कि जिस स्त्री की जो कामना होती, जो चाहना होती है, जिस दिन उस प्रकार का कोई श्रेष्ठ पुरुष उसको दिख जाता है तो वो स्त्री उसकी कामना किए बिना नहीं रहती है। और यही स्थिति पुरुष की भी होती है, पुरुष भी इसके बिना नहीं रह सकता है। लेकिन तत्र स्त्रियम प्रति विशेषः, स्त्रियों के संदर्भ में एक विशेष स्थिति ऐसी होती है कि न स्त्री धर्मम अधर्म चापेक्षिते कामयते। अगर स्त्री एक बार कामना कर लेती है तो फिर वो धर्म अधर्म की किसी की अपेक्षा नहीं रखती, क्योंकि यह होता है। मैंने आपसे कहा था कि पुरुष जब भी किसी स्त्री के प्रेम में पड़ता है तो वो इस चीज का ख्याल रखता है कि मेरा घर परिवार सुरक्षित रहना चाहिए और मैं अपने जीवन का आनंद भी प्राप्त कर लूँ। लेकिन चूँकि स्त्री इस प्रकार से कई भागों में नहीं बट पाती है पुरुष की तरीके से, इसलिए या तो वो कामना नहीं करेगी, वो कामना करती है तो फिर वो सब कुछ छोड़ के भी जाने की तैयारी रखती है।
तो अब चूँकि उसको सब कुछ छोड़ के जाना है, इसलिए ये निर्णय थोड़ा उसके लिए कठिन हो जाता है। स्वभावाच्य पुरुषेणा भी युज्यमाना चिकीर्षयन्त्यपि व्यावर्तित। कई बार पुरुष ने उसके लिए सारी तैयारियाँ कर ली हों कि आओ मिलन होगा, लेकिन फिर भी वो कभी मान मर्यादा के लिए, कभी अपनी संतान के लिए, कभी धर्म की रक्षा के लिए, कभी अपने संस्कारों के कारण उस मार्ग पे आगे बढ़ने से रुक जाती है। देखिए, कामना ना हो ये तो बड़ा कठिन कार्य है, लेकिन उस कामना के बाद उसका इंप्लीमेंट अगर वो नहीं करती है तो भाई मानसिक संभोग का आनंद आपसे कोई नहीं छीन सकता है। शारीरिक संभोग में ही हमारे यहाँ त्रुटि है, मानसिक रूप से आप किसी के साथ भी संभोग कीजिए, कौन आपको रोकता है? तो यहाँ इस बात को आचार्य गौणिका पुत्र लिखते हैं कि स्त्रियों को इच्छा तो हो जाती है, लेकिन बड़ा कठिन होता है उनके लिए कि वो या तो सब कुछ छोड़ दें, तो सब कुछ छोड़ देना, संतान भी होती है, घर होता है, परिवार होता है और सारे संबंध होते हैं। एक बार अगर वो ऐसा करती तो सब कुछ उसको छोड़ देना है। अगर ऐसी स्थिति आती है तो फिर उसका निर्णय या तो इतना बहुमूल्य सामने का रत्न होना चाहिए कि जिस पे विश्वास करके उसको लगे कि ये सौदा सस्ता है, नहीं तो इस मार्ग पे आगे नहीं बढ़ पाती है। पुनः पुनः अभियुक्ता सिद्ध्यति। लेकिन जब कोई पुरुष बार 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 उसके प्रति लगा रहता है, फील्डिंग भरता रहता है, मेहनत करता रहता है, तो फिर वो इस प्रकार के संबंध में आगे बढ़ पाती है या इतने ही संबंध तक आगे बढ़ पाती है कि ठीक है दो चार बार मिल लेते हैं, फिर फिर आगे ये सब चीजें नहीं चलने वाली हैं, ऐसा वो कर पाती है। पुरुषस्तु धर्म स्थिति आर्य समयम चापेक्षे कामयमानोपि व्यावर्तते। जहाँ तक पुरुष की स्थिति है वो जल्दी से आगे बढ़ जाता है, लेकिन कुछ चीजें उसको भी रोकती हैं। संस्कार है, शिष्टाचार है। अब ये दूसरे की पत्नी है, शास्त्र कहते हैं कि पर स्त्री गमन बड़ा ही गलत होता है। तो जिनके पास थोड़ी बुद्धि है, थोड़े विचार हैं, वो पुरुष इस मार्ग पे आगे नहीं बढ़ता है। कई बार सामने से ऐसी स्त्रियाँ मिल जाएँगी जो उसको आकर्षित करने के लिए या जिसको अपने वश में करने के लिए प्रयत्न करेंगी तो भैया अगर कई बार ऐसी स्थिति आ गई तो वो भी स्वयं को वश में नहीं रख सकता है। तथा बुद्धि चाभियुज्यमानोपि न सिद्ध्यति। फिर उस समय न तो उसकी बुद्धि काम करती है, न शिष्टाचार काम करता है और ना ही और सारी चीज़ें काम करती हैं। अगर बार बार अग्नि और घास एकत्रित होंगे तो फिर वहाँ पे प्रज्वलित तो आग हो ही जाएगी। इसलिए यहाँ मुख्य बात जो है वो ये है कि मन आकर्षित ना हो, ये कठिन कार्य है, लेकिन हम उन परिस्थितियों से बचें, ऐसे लोगों से दूर रहें तो हम इस चीज़ से बच सकते हैं। अन्यथा कई बार कुछ लोग इस प्रकार का वहम रखते हैं कि अरे मुझे तो आप किसी के भी साथ छोड़ दो, मेरे मन पे कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा। ऐसी स्त्रियाँ भी होती हैं, ऐसे पुरुष भी होते हैं। भैया जीवन में ये सबसे बड़ा मिथ्या अभिमान है। ऐसा अभिमान कभी भी किसी को करके और ऐसे किसी मार्ग पे नहीं चलना चाहिए। जीवन में ऐसे लोग हमेशा पराजित हो जाया करते हैं। धन्यवाद। मैं हूँ डॉक्टर hariniwas।